हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं शुभांकर आपके अपने यूट्यूब चैनल thanks all में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं दिखाऊंगा कैसे पर्ल अकाउंट को 200% ऑटोपुल में सेटलमेंट करें। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको लाइव दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों, लाइव दिखाने से पहले मैंने कोरल अकाउंट को ओनिक्स में अपग्रेड करके सेटलमेंट किया था। तो आप देखिए उसमें ऑटोपुल आ चुका है। ये देखिए, जैसे मैंने कोरल को ओनिक्स में अपग्रेड किया तो अब देखिए यहाँ पर डबल ऑटोपुल आ चुका है। सौ डॉलर लगाए थे और इंस्टेंट मुझे दो सौ डॉलर प्राप्त हुआ। तो मैं इसे विड्रॉल कर लेता हूँ। ये देखिए बिना किसी कंडीशन के विड्रॉ भी हो रहा है। कोरल में भी कर लेता हूँ दोस्तों विड्रॉल। ये देखिए सक्सेसफुली विड्रॉल हो चुका है और जो प्राइमरी डीपी वॉलेट है वहाँ पर आ भी गया है दोस्तों। इसमें बोनेंजा करके रखा था, यहाँ पर देखिए बीस डॉलर से अगेट होता है तो यहाँ पे चालीस मिल गए, तो इसे भी मैं विड्रॉ कर लेता हूँ। अमेजोनाइट में जहाँ चालीस डॉलर लगाए थे, डीपी लगाए थे, वहाँ पर अस्सी मिल चुका है। बहुत शानदार दोस्तों। यहाँ पर यह देखिए आपके सामने चार सौ बीस डॉलर हो चुके हैं, यानी कि Pearlvine ने अपना किया हुआ वादा को पूरा कर दिया है। अब मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको दिखाता हूँ पर्ल अकाउंट को कैसे, दोस्तों सुनिए, पर्ल अकाउंट को कैसे हम 200% ऑटोपुल में सेटलमेंट करवाएं। तो मैं सब प्रोसेस आपको लाइव दिखाने वाला हूँ दोस्तों, तो आप वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। तो मैं इस अकाउंट को कर लेता हूँ लॉग आउट। लॉग आउट करने के बाद जिसे, जिस अकाउंट को मुझे पर्ल से कोरल में अपग्रेड करना है और कोरल से ओनिक्स में अपग्रेड करना है, वो अकाउंट में ओपन कर लूँगा और उसमें डीपी भी ट्रांसफ़र कर देता हूँ। यानी कि दोस्तों मुझे डीपी कितना लग रहा है मैं उसका कैलकुलेशन करके यहाँ पर डीपी ट्रांसफ़र करूँगा। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने मैंने एक पर्ल अकाउंट ओपन किया है। अब पर्ल अकाउंट ओपन किया है, कितना डीपी रखा दोस्तों, डेढ़ सौ डीपी। ये आपके सामने, ये देखिए, इस वीडियो को आप बहुत ही गौर से देखिएगा दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके लिए, बहुत कुछ क्लियर होगा इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों आप सब बोल रहे थे कि पर्ल अकाउंट का क्या होगा, तो मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, कोरल जो कि पचास डीपी से होता है, ये देखिए कोरल हो गया है सक्सेसफुली एक्टिवेट। कोरल करने के बाद दोस्तों मैं अपग्रेड करता हूँ वन एक्स में सौ डीपी से। ये देखिए वन एक्स भी कर दिया है। अब दोस्तों ये सब करने के बाद हम करेंगे सेट अपग्रेड करने के बाद दो रैंक अपग्रेड किया, जो पर्ल था कोरल किया, वन एक्स किया। अब करना है सेटल नाउ पे, एग्रीमेंट आया हमारे सामने, इसे अच्छे से पढ़ लेंगे और यहाँ पर टिक मार्क करके सेटल नाउ पे क्लिक कर देंगे। ये देखिए दोस्तों कॉन्ग्रेचुलेशन लिखा हुआ आ गया, यानी कि ये अकाउंट सेटल हो गया है। अब देखिए रैंक वॉलेट में मैं दिखाता हूँ, ये आपके सामने देखिए दोस्तों, पर्ल कितने डीपी से होता है, तीस डीपी से, वहाँ पर हमें कितना मिल गया साठ। कोरल कितने से होता है, पचास से, वहाँ पर हमें कितना मिला है सौ। और ओनेक्स होता है सौ से, यहाँ पे दो सौ। अब Step by Step हम विड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, विड्रॉ कर लिया है। अब विड्रॉ करने के बाद दोस्तों, अब मान लीजिए कि हमें इस फंड को किसी अन्य अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है, तो एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, वो अकाउंट पर्ल या फिर कोरल वो अकाउंट ही होना चाहिए तो ही ट्रांसफ़र हो पाएगा। अगर वो दूसरा अकाउंट अगर मान लीजिए ओनेक्स या क्वार्ज हुआ तो उसमें ट्रांसफ़र नहीं होगा डीपी। दोस्तों मैं फिर से मेरे शब्दों को दोहराता हूँ, ये जो आप प्राइमरी डीपी वॉलेट पे देख पा रहे हैं तीन सौ साठ डीपी, आप मान लीजिए इसे मुझे ट्रांसफ़र करना है तो सिर्फ और सिर्फ पर्ल अकाउंट या फिर कोरल अकाउंट होना चाहिए, ये दो ही रैंक में ये ट्रांसफ़र हो पाएगा, अन्यथा दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगा दोस्तों। तो अब मैं क्या करूँगा, ट्रांसफ़र करूँगा दूसरे अकाउंट्स में। तो मैं देखिए आप अगर मान लीजिए मैं कोई ओनिक्स अकाउंट पे ट्रांसफ़र करता हूँ तो क्या लिखा हुआ आएगा वो अभी आपके सामने मैं दिखा दूंगा लाइव। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक ओनिक्स अकाउंट में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। जब ट्रांसफ़र पे क्लिक करता हूँ तो आपके सामने देखिए क्या लिखा हुआ आता है, sorry you can transfer only to pearl and coral ranks users. यानी कि दोस्तों सिस्टम का दिमाग देखिए यहाँ पर क्या दिमाग चलाया है कि जो पर्ल या कोरल होगा उन्हीं को ट्रांसफ़र करने का अथॉरिटी देगा दोस्तों। अन्य अकाउंट में अगर ट्रांसफ़र करने का अथॉरिटी देगा तो लीडर क्या करेगा, उसे pvcmeta में बदलाव कर लेगा। इसलिए कहीं ना कहीं सभी को डीपी का वैल्यू अब समझ में आएगा, डीपी बाय करना पड़ेगा तो ही उनका अकाउंट सेटल हो पाएगा दोस्तों। तो कहीं नहीं दोस्तों, मैं यहाँ पर एक कोरल अकाउंट लूँगा और वहाँ पर ट्रांसफ़र करके भी आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने एक कोरल अकाउंट लिया और यहाँ पर ट्रांसफ़र होता है कि नहीं मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो चुका है। ये देखिए इनके वॉलेट में भी आप देख सकते हो दो सौ दस डी पी है, ऐसे लेप्स हो गया है। बाकी जो डी पी है अगेट किया था इन्होंने, तो ये अगेट का भी मैं विड्रॉ कर देता हूँ। तो ये देखिए आपके सामने, और मैं पासबुक में भी दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, पासबुक में भी देख लीजिए आपके सामने एंट्री है। तो बहुत ही सरल एवं ईजी है दोस्तों। तो आप भी अभी तक अपने रैंक को सेटल नहीं किया है तो सेटल कर लीजिए, बहुत ही आसान प्रोसेस है दोस्तों, और कहीं ना कहीं अपनी टीम को ज़्यादा से ज़्यादा लाभ दिलाइए। तो धन्यवाद दोस्तों, आज pearlvine का दिन बहुत ही शुभ था, साथ में सभी यूज़र्स का दिन भी बहुत शुभ था कि बहुत ही सही समय पे हमें सही अपडेट देखने को मिला। और बहुत सारे यूज़र्स कह रहे थे कि pearlvine स्कैम कर रहा है, pearlvine फंड लेके भग गया है। ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों, अगर उसे फंड लेके भगना ही होता तो ये सेटल क्यों करता। तो सभी से सेटलमेंट कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, कम से कम सिस्टम चल रहा है और आगे चलता रहेगा ऐसा उम्मीद है, तभी तो ये सब कर रहा है, नहीं तो क्यों करता। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसे जानकारी से रिलेटेड वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, टीम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।